दंदरौआ सरकार की भभूति के बारे में भी थोड़ा सा प्रकाश डालें कि किस तरह से भभूति चमत्कार करती।
ये उनकी भभूति का पहला चमत्कार तो ये, दूसरा चमत्कार यह है कि अगर पानी के अंदर एक बहुत बड़ी पीड़ा से मैं निकल कर बाहर आया और ऑपरेशन थिएटर में भी मुझे ऐसा प्रतीत हुआ कि साक्षात हनुमान जी महाराज डॉक्टर के अंदर विराजमान हो रहे हैं।
उनकी बहुत। जय सिया राम, जय हनुमान। बोले dr. hanuman जी महाराज की जय। आप सभी भक्तों की मुलाकात आज चित्रकूट की पावन धरा पर आदरणीय अखिल भारतीय संत समिति के संयुक्त राष्ट्रीय मंत्री जी से कराने जा रहे हैं और इनके द्वारा जानेंगे चित्रकूट धाम की महिमा, कामतानाथ जी की महिमा और साथ ही विशेष रूप से जो नवनिर्मित मंदिर बना है चित्रकूट धाम में दंदरौआ सरकार का, उसमें आदरणीय छोटे महाराज जी की महांति होने जा रही है, उसके विषय में भी पूज्य श्री राधे राधे महाराज जी को सुनेंगे। जय श्री राम।
जय सिया राम। भगवान कामदगिरी की ये पावन भूमि है जहाँ पर भगवान श्री राम ने 12 वर्ष तक यहाँ पर तपस्या की है और आज इस पावन धरा पर हमारे मध्य प्रदेश में ही सिद्ध पीठ है श्री dr. hanuman जी महाराज का, dandraua dham का, और वहाँ के जो वर्तमान पीठाधीश्वर हैं परम पूज्य महामंडलेश्वर श्री रामदास जी महाराज। हम लोग तो ऐसा मानते हैं कि हमारे पूज्य श्री महाराज जी में साक्षात हनुमान जी के स्वरूप का ही दर्शन होता है। और आज चित्रकूट में भी कि जहाँ पर भगवान राम ने तपस्या की हो, वहाँ पर भगवान राम का, भगवान सीताराम जी का और राधा कृष्ण का, हनुमान जी की मूर्तियाँ यहाँ पर प्राण प्रतिष्ठित की गई है। आज ऐसे शुभ अवसर पर यहाँ पर ऐसा प्रतीत हो रहा है कि dandraua dham से यहाँ पर श्री dr. hanuman जी महाराज की कृपा और वो स्वयं भी यहाँ पर पधारे, ऐसा प्रतीत हो रहा है। ये प्रकाश संतों के तेज पूज्य से प्रारंभ होता है और हमारे पूज्य महाराज श्री dandraua sarkar श्री महामंडलेश्वर रामदास जी महाराज, उनके कृपा पात्र श्री महंत हमारे राधिका दास जी महाराज, इनके ऊपर भी हनुमान जी की बहुत कृपा है और महाराज जी भी इनको बहुत स्नेह करते हैं। और आज चित्रकूट धाम में इनकी जो सहनशीलता है, जो इनके निर्मलता इनके ऊपर है, जो इनका सेवा भाव है, उसको देखते हुए महाराज जी हर कार्य में उनके आशीर्वाद से, हनुमान जी के आशीर्वाद से निरंतर आगे बढ़ रहे हैं। मैं मंदाकिनी के पावन तट पर चित्रकूट धाम में भगवान कामदगिरी से यही प्रार्थना करता हूँ और हमारे महाराज जी का आशीर्वाद इनके ऊपर बना रहे। और श्री महंत हमारे राधिका दास जी महाराज, जो यह नया आश्रम बना है, इसके वैसे तो कई आश्रमों के आप श्री महंत भी हैं, वृंदावन है, अयोध्या है, और यहाँ पर जो कल नवनिर्मित महंत हुआ उसके भी 10 तारीख को सुबह यहाँ पर करीब 10 साढ़े 10 बजे बाद में इनकी चादर विधि होगी, महंताई होगी। और इनके ऊपर हनुमान जी की बड़ी कृपा है, क्योंकि चादर विधि और आश्रम की व्यवस्था वही संभाल सकता है जिस पे अपने गुरुजनों की कृपा हो और हनुमान जी की कृपा हो। तो dr. hanuman जी की भी इनके ऊपर बहुत कृपा है। और dr. hanuman जी का जो है इतने सिद्ध स्वरूप और सिद्ध हनुमान जी की मूर्ति है। देखा जाए तो मैंने तो साक्षात dr. hanuman जी का अनुभव किया है। उनकी कृपा से एक बहुत बड़ी पीड़ा से मैं निकल कर बाहर आया, उनकी बहुत कृपा रही। और ऑपरेशन थिएटर में भी मुझे ऐसा प्रतीत हुआ कि साक्षात हनुमान जी महाराज डॉक्टर के अंदर विराजमान हो रहे हैं, तो उनकी बहुत कृपा है। और इसी प्रकार पूरे जनमानस पे उनकी कृपा बनी रहे। और विशेषकर हमारे महामंडलेश्वर श्री रामदास जी महाराज की कृपा हमारे श्रीमद राधिका दास जी महाराज के ऊपर अन्य इसी प्रकार दिन प्रतिदिन बढ़ते रहे। कल एक कार्यक्रम में हम लोग साथ थे, तो जहाँ महाराज जी के एक शिष्य उनकी मेहनताई हो रही थी, तो महाराज जी ने एक बड़ा अच्छा वृत्तांत कहा कि महाराज जी ने हमने दोनों ने हाथ रखा कि जब गुरु मेहरबान तो क्या करेगा पहलवान, तू भी मस्त रहे, बोले क्यों ऐसा सोच रहा है। तो महाराज जी तो स्वयं हमारे बड़े दयालु हैं, उनकी हमारे श्रीमद राधिका दास जी महाराज पे बहुत कृपा है। और ये वो शीन स्वभाव के संत सेवी गो सेवी हैं, इसीलिए जो सेवा करता है वही महंत होता है, वही सब कुछ होता है, और सेवा उसी को मिलती है जिस पर हनुमान जी की कृपा होती है।
महाराज जी, मैं चाहूँगा आपके भी कई सारे फॉलोवर्स हैं और जो भक्त हैं वो देखते हैं यूट्यूब के माध्यम से और कमेंट भी आते हैं, तो उनको दंदरौआ सरकार की भभूति के बारे में भी थोड़ा सा प्रकाश डालें कि किस तरह से भभूति चमत्कार करती है।
देखिए, जो dandraua dham की जो भभूति है उसका ऐसा प्रभाव है कि कैसा भी रोग होगा उसको अगर आप अपने मस्तिष्क पे लगाएंगे तो जैसा भी रोग होगा वो सब मिट जाएगा हनुमान जी की कृपा से। ऐसा नहीं है कि आप दंदरौआ आके ही प्रार्थना करें, आप अपने घर में रह के भी हनुमान जी महाराज का नाम लेकर के नारियल और उसमें दक्षिणा रख के उसार के लाल कपड़े में बांध के रख सकते हैं। और वहाँ जब आपका कार्य हो जाए, जब आपका उसके बाद में आप dandraua dham पधार कर हनुमान जी के दर्शन करके जो भी सेवा हो हनुमान जी के चरणों में समर्पित करना चाहिए। संत सेवा करनी चाहिए, वहाँ पे गौशाला चलती है वो सेवा करनी चाहिए, संस्कृत के विद्यार्थी हैं उनकी सेवा करनी चाहिए। तो जब हनुमान जी आपको बहुत बड़े कष्ट से निकाल के लाते हैं तो आपको जाकर सेवा करना चाहिए। उनकी भभूति का पहला चमत्कार तो यह है। दूसरा चमत्कार यह है कि अगर पानी के अंदर उस भभूति को कोई डालकर पीता है तो वो उसके जीवन में कभी भी अर्थ की कमी नहीं आती है, क्योंकि कलयुग जो है ये अर्थ प्रधान युग है। तो जिसके पास स्वस्थ शरीर रहेगा और धन रहेगा वो बहुत कुछ आगे उन्नति कर सकता है। ऐसी हनुमान जी की बहुत कृपा सब पे रहती है।
जी बहुत बहुत धन्यवाद। आप सुन रहे थे आदरणीय राधे राधे महाराज जी को, और बहुत ही सौभाग्य है आप सभी भक्तों का जो इनके सहजता से आपको यूट्यूब के माध्यम से घर बैठे दर्शन हो रहे हैं। सभी भक्त मिलकर मानसिक रूप से एक हाजिरी dr. hanuman के चरणों में लगाएं। बोले dr. hanuman जी महाराज की जय, श्री दंदरौआ सरकार की।